How are you को नमस्कार, नमस्ते to everyone. How are you all? एक बार मुझे चेक करने दीजिए कि हम लोग लाइव आ गए हैं कि नहीं। तो यस आई थिंक हम लाइव आ चुके हैं। हाय बच्चा, सबको नमस्ते। तो यस आई थिंक हाय बच्चा। ओके सो गाइस क्लास को शेयर कर दीजिए। हमारी एवरी डे क्लास होगी हम्म, दस बजे, ठीक है। ओके सो आपके साथ में शेयर भी कर देते हैं इस कक्षा को। I am live. <laughs> नहीं बेटा, मेरी इतनी टेंशन मत लो, ठीक है, क्योंकि जब मैं सोती हूँ तो मैं किसी की टेंशन नहीं लेती, ठीक है। <laughs> हाँ, आप इस चीज़ की टेंशन मत लो, ठीक है। नींद पूरी करना जानते हैं, राइट। और ये आज का काम नहीं है, ठीक है। जब ट्वेल्थ क्लास में थे आपकी तरह, तो तब से हाँ, है ये वाली हैबिट। तो चलिए, तो सब बच्चों को नमस्ते, हाय बच्चा। हम्म, स्टार्ट करेंगे तो आज हाय राजा, हेलो, सबको नमस्ते। एक एक बच्चे का नाम तो नहीं ले पाएंगे, लेकिन यस सबको नमस्ते। तो चलिए क्लास को शुरू करेंगे। तो हमारा नाम है बिल्कुल Lovejeet Arora. आप हमारी क्लास में हो इलेवेंथ के अंदर और ट्वेल्थ के अंदर, ठीक है। आपके पास सी एस या I P में से सब्जेक्ट है। और दूसरी चीज़ बिल्कुल हमारे बारे में अगर बात करेंगे तो B C M C A six plus teaching experience, कुछ आगे बात करेंगे। तो आज की क्लास में हम data structure, और वो भी कौन सा data structure, जी बिल्कुल, हम stack data structure यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो हम stack डीएस को यहाँ पर पढ़ेंगे। अब ये क्या होता है, कैसे काम करते हैं, तो बात करेंगे। आपको ध्यान होना चाहिए कि आज हमारा डे वन है यहाँ पर, ठीक है। तो हमने टोटल जो है इसकी थ्री क्लासेस रखी हुई हैं। कल है हमारी क्लास, परसों है हमारी क्लास, ठीक है।
हम्म, अब आगे मूव करेंगे तो देखिए आपका जो पूरा पेपर होगा, जिसको आप रिटन पेपर कहोगे, थ्योरी पेपर कहोगे, वो आपका सेवेंटी मार्क्स का होगा, ठीक है। और टोटल पेपर आपका होता है बिल्कुल हंड्रेड मार्क्स का। तो सौ नंबर में से आपके नंबर आते हैं, क्योंकि ये जो तीस नंबर है ना, ये आपके प्रैक्टिकल के होते हैं, ठीक है, और ये आपके थ्योरी वाले पेपर के होते हैं, ठीक है। तो ऐसे मिला करके आप हंड्रेड को अचीव करते हो। तो अगर आपके सिलेबस की बात करें तो आपके सिलेबस के अंदर ये जो पाइथन है, इसमें तीन नंबर का आपको एक प्रोग्राम आता है जो कि जी फॉर गारंटेड होता है, और प्लस दो नंबर का आपको जो है इसके अंदर से कुछ भी छोटा मोटा क्वेश्चन, कुछ थ्योरी टाइप में या फिर कुछ लॉजिकल यानी कि प्रोग्रामिंग वगैरह दे करके आउटपुट, या फिर कोई एरर फाइंडिंग के अंदर आपको कैसा भी ये दो नंबर का क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। अब तीन नंबर का प्रोग्राम जो कि सदियों से आता रहा है, तो ये अवश्य ही आपको आएगा। वेरी गुड। अरे हमारे क्लास लेने से पहले ही आप लोग तो बता रहे हो। हम्म हम्म राजा ज़रूर बता देंगे, बट वो टाइम आने दो अभी बोर्ड वाला, ठीक है। वो बोर्ड वाला टाइम आ जाएगा तो ज़रूर बताएंगे ना बेटा। मैं अपने सब्जेक्ट के लिए तो बता सकती हूँ, है ना, बाकी सब्जेक्ट के लिए मैं कैसे बता सकती हूँ ना। तो देखो अब यहाँ पर data structure, data structure की बात करेंगे तो हमारे पास में देखिए stack, stack के अंदर पुश और पॉप और इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है लिस्ट के थ्रू। तो ये आपका प्रोग्रामिंग जो पार्ट टू है, ठीक है, ये computational thinking and programming part two, इसके अंदर आपका है। मैंने आपको बता दिया कि एग्जाम में आपको किस तरीके से क्वेश्चन आएंगे, ये चीज़ क्लियर हो जानी चाहिए दिमाग में। अब टेलीग्राम चैनल्स को ज़रूर जो है इनरोल जो है सब्सक्राइब कर लेना। बाकी कम्युनिटी टैब के ऊपर आपको जितने भी नोट्स सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, ठीक है। आप जैसे हमारी यूट्यूब क्लास देख रहे हो, आप वैसे ही प्लस की क्लासेस भी देख सकते हो, क्योंकि अगर आपको यूट्यूब क्लास अच्छी लग रही है, स्पेशल क्लास में आप आना पसंद कर रहे हो, तो ये हमारी गारंटी है कि आप प्लस को भी मिस करोगे। तो प्लस के अंदर लाइव क्लासेस होती हैं, वीकली टेस्ट, ये सारी चीज़ें आपको मिल रही होंगी प्लस के ऊपर। आइकॉनिक में सारा प्लस इंक्लूड होता है, बट इसके अपने खुद के एक्स्ट्रा फीचर्स हो जाते हैं। अब जो बच्चे चाहते हैं कि उनको पर्सनल गाइडेंस मिले, स्टडी प्लानर मिले, स्टडी मटेरियल मिले, एक्सपर्ट गाइडलाइंस मिले, तो ये सारी चीज़ें जो बच्चा चाहता है प्लस के साथ साथ, तो वो आइकॉनिक Subscription के बारे में बात कर रहा होता है, ठीक है। तो अब आप यहाँ पर Subscription अगर आप लेने का विचार बना रहे हैं तो आप बिल्कुल ले सकते हो, ठीक है। तो ये प्राइस आपके सामने लिखे हैं, कम ज़्यादा हो सकते हैं जब आप एक्चुअली उस विंडो पर जाओगे, क्योंकि ये पहले के स्क्रीनशॉट है। मैं अपनी तरफ से आपको ये चीज़ बताऊंगी कि आप मेरा कोड यूज़ कर लेना, क्योंकि मेरे कोड के थ्रू आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है।
राइट। और अगर आप जेई या नीट के बच्चे हैं और साथ में सोच रहे हैं कि भाई CBSE के सब्जेक्ट्स आपके पीछे रह जाते हैं, तो आपको अनअकैडमी यहाँ पर कॉम्बो ऑफर भी दे रहा है। तो कोड सेम ही अप्लाई होगा ये वाला, तो इसके थ्रू आपको अच्छा खासा डिस्काउंट मिल रहा होगा, ठीक है। और आपको प्लस के ऊपर एक जो है एक, एक पूर्णतया एक, एक जो रोड मैप आप कह सकते हो ना एक चीज़ का, तो उस तरीके से आपकी जो है सारी जर्नी यहाँ पर हो रही होगी प्लस के ऊपर, ठीक है। तो आपको ना तो नोट्स की टेंशन है, ना आपको क्लासेस की है, ना आपको टॉपिक्स की है, तो वो सारी चीज़ें आपको बताएंगे, ठीक है। तो इसका जो रिज़ल्ट आप लोगों ने इस साल जो अभी आया है दो हज़ार इक्कीस बाईस वाले बच्चों का, तो उसमें आप लोगों ने देख ही लिया, ठीक है। तो बिल्कुल टेन परसेंट डिस्काउंट आपको हमारे कोड के थ्रू है जो अवश्य ही मिल जाएगा, जो कि LALIVE है। अब देखिए कल, आज हमारा एक बैच स्टार्ट हुआ है जिसमें मैंने ट्वेल्थ I P start किया है, ठीक है। तो जो कि मेरा दो बजे स्टार्ट हुआ है, अभी मैं इसके बारे में बता देती हूँ और चीज़ें। तो दो बजे स्टार्ट हुआ है जिसमें मैं एसक्यूएल स्टार्ट कर चुकी हूँ। कल मेरा ट्वेल्थ सी एस के लिए बैच स्टार्ट होगा जो कि होगा साढ़े आठ बजे, और जिसमें मैं टेक्स्ट फाइल आपको कराने वाली हूँ, ठीक है। अब आगे चलेंगे, आपका सेक्शन जो बी होगा वो सारा प्रोग्राम से भरा होगा, ठीक है। आपके टेक्स्ट फाइल से आपको प्रोग्राम आएंगे, बाइनरी फाइल से आएंगे, सीएसवी से आएंगे, stack से आएंगे, लिस्ट से आएंगे, ठीक है। तो तैयार रहो प्रोग्राम्स के लिए। बाकी अभी देखिए बाकी बैचेस भी आपके शुरू हो चुके हैं, ठीक है। तो कल आपके काफ़ी सारे बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं। स्पेशल क्लास नोट डाउन कर लीजिए। सैटरडे को मैं स्पेशल क्लास ले रही हूँ, सात बजे ले रही हूँ बिल्कुल ट्वेल्थ आईपी की, और नाइन फोर्टी फाइव पर मैं ले रही हूँ ट्वेल्थ Computer Science वालों की, राइट। तो देखिए मेरे नए बैचेस जिनका जिक्र मैं अभी कर रही थी, है ना, तो ये देखिए चार अगस्त कल स्टार्ट हो रहा है, ये आठ अगस्त अभी आने वाले दिनों में स्टार्ट हो रहा है, ये चार अगस्त जिसके बारे में मैंने कहा था कि टेक्स्ट फाइल, तो बिल्कुल ये आपका स्टार्ट हो रहा है कल। अब तीन अगस्त यानी कि आज बिल्कुल दो बजे स्टार्ट हो चुका है आपका एसक्यूएल। तीन अगस्त यानी कि आज, जिसके बारे में हम नहीं, ये स्टार्ट नहीं हुआ है, बेसिकली ये चल ही रहा बैच है, ऑन गोइंग बैच, ठीक है। ये भी ऑन गोइंग बैच के अंदर ही है, तो जिसकी क्लास अभी अभी ख़त्म हुई है साढ़े नौ बजे। एंड देखिए ये भी आपके अपकमिंग है, ये तेईस अगस्त को स्टार्ट होगा, ठीक है, और ये ग्यारह अगस्त को स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो इसके अंदर पार्ट वन इसलिए रखा है क्योंकि मैंने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है पूरा SQL. This is specially design for CS वाला बच्चा।
ठीक है, चलिए अब आगे मूव करते हैं और आज की इस क्लास को बिल्कुल शुरू से शुरू करते हैं। कैसे? Data structure से। ठीक है, तो आज हम जो data structure बेसिकली बात करें आपके सिलेबस की, तो आपके सिलेबस के अंदर आपके पास में सिर्फ एक data structure है और वो है stack data structure. Previous syllabus की बातें करते तो हमारे पास में क्यू भी हुआ करता था, ठीक है, अब हमारे पास में क्यू नहीं है, हमारे पास सिर्फ stack है। वैसे अगर रख भी देते तो ज़्यादा अंतर नहीं आता, क्योंकि एक को सीख जाते तो दूसरा ऑटोमेटिकली आपको थोड़े बहुत चेंजेस करने होते इसके अंदर। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर ध्यान से सुनना क्या क्या चीज़ें, क्या क्या बातें हैं जो हम लोग इसके अंदर देख सकते हैं। देखिए data structure यानी कि जो आपका डेटा है वो किस तरीके से उसकी स्ट्रक्चर है जो है, यानी कि कहने का मतलब है कि अगर हम बात करेंगे यहाँ पर stack data structure की, तो जो हमारा डेटा है ना वो कुछ इस मैनर के अंदर जाकर के स्टोर होगा, मतलब लास्ट इन फर्स्ट आउट वाले मैनर के अंदर। तो आपके पास में ना बहुत सारे यहाँ पर अलग-अलग data structures की फॉर्म दे रखी हैं, मतलब आपका डेटा कौन सी स्ट्रक्चर के अंदर जाकर के मेमोरी के अंदर स्टोर है जो होगा, जैसे एरेज हो गया, जैसे लिंक लिस्ट वगैरह हो गया, जैसे stack हो गया, क्यू हो गया। ये one of the most important आपके टॉपिक्स के अंदर से एक है। मतलब मैं कहूँगी कि प्रोग्रामिंग का एक तरीके से बेस है आपका डीएस। इसको आप कॉलेज में बीसीए या एमसीए जो भी आप करोगे, बीटेक है ना, तो आपके पास में ये बतौर पूरा एक सब्जेक्ट आता है। तो अगर प्रोग्रामिंग को आपको बहुत अच्छे तरीके से सीखना है, आपको एक्चुअली में जानना है कि मेमोरी के अंदर क्या चीज़ हो रही है, कैसे वैल्यू दे रहे हो, कैसे आ रही है, कैसे जा रही है, वो सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो रही होंगी इस कंसेप्ट से, ये पूरा का पूरा data structure. ठीक है, तो यानी कि आपका यहाँ पर डेटा अभी जो कौन सी स्ट्रक्चर के अंदर जाकर के स्टोर होगा, तो हम बात करेंगे उसके लिए कौन सा stack, last in first out. बाकी आपके पास में ट्री है, ग्राफ है, लिंक लिस्ट, एरे, ये सारे के सारे भी हैं, बट इनमें से कुछ भी हम यहाँ पर नहीं देखेंगे सिवाय stack के। तो अगर हम एरेज की बात करें, अगर हम लिंक लिस्ट की बात करें, ट्री, तो देखिए ये ट्री है जो इसका स्ट्रक्चर क्या है अगर बात करें तो ये कोई ऐसा नहीं है कि हमारा सीक्वेंस टाइप में स्ट्रक्चर है, ठीक है, तो ये ग्राफ की इसी टाइप के अंदर है, मतलब अलग अलग है। तो यहाँ पर आपका कुछ डेटा पड़ा है, फिर उससे लिंक अप कोई दूसरा डेटा है, डेटा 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 इस तरीके से। फिर आपके पास में जो क्यू आता है, क्यू का मतलब क्या होता है कि जैसे हम लाइन के अंदर खड़े होते हैं मंदिर में प्रसाद लेने के लिए, है ना, तो पहले आया जो उसको पहले मिल गया, ठीक है, पहले आओ पहले पाओ, इस पर बिलीव करता है आपका क्यू। अब ये क्या होता है, जो लास्ट में वैल्यू आई है वो उसको पहले उड़ाता है, उड़ाता मतलब डिलीट करेगा।
<laughs> ठीक है, मैं दोनों पर ही ध्यान नहीं दे रही हूँ। <coughs> हाँ, वाइश, ये क्या नाम है बच्चा, है ना, मैंने इसका जवाब आपको दे दिया, आप पीछे जाके देख सकते हो, है ना। आप जो है मेरे से मेरे सब्जेक्ट के बारे में तो पूछ सकते हो, है ना, बाकी सब्जेक्ट के बारे में मैं नहीं बता सकती आपको, है ना, क्योंकि मुझे पता ही नहीं है। <laughs> ठीक है, अब आगे मूव करेंगे। अब देखिए अगर data structure की बात करोगे तो आपके पास में देखिए प्रिमिटिव और नॉन प्रिमिटिव। नॉन प्रिमिटिव के अंदर आपके पास में लीनियर और नॉन लीनियर, ठीक है। लीनियर के अंदर क्या होगा, हमारे पास में आएगा stack, stack के अंदर सॉरी स्टैटिक एरे, फिर हमारे पास में डायनामिक है, डायनामिक में आपके पास में लिंक लिस्ट, stack. बेसिकली ये डायग्राम आपको इतना याद रखने की या ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है, बट आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि आपका जो data structure stack है, ठीक है, वो नॉन प्रिमिटिव, लीनियर, डायनामिक और उसके अंदर आपका आता है। तो चलिए अब बिना टाइम वेस्ट किए इसको अगर हम स्टार्ट करेंगे हमारे stack को, तो मैंने बोला कि आपका stack लीफो के ऊपर काम करता है, यानी कि लास्ट में जो वैल्यू इन हुई है वही वैल्यू फर्स्ट में आउट होगी। लेकिन क्यू की बात करते तो वो फीफो के ऊपर काम करता, क्योंकि तो हमारे सिलेबस में नहीं है तो इसलिए हम इसको देखेंगे नहीं। तो stack data structure, जैसे हम शादी वगैरह में जाते हैं तो वहाँ प्लेटों के ऐसे ढेर पड़े होते हैं ना, है ना, ढेर मतलब एक के ऊपर एक प्लेट है। तो अगर हम जन मतलब जनरल सी बात है कि अगर हम प्लेट में से प्लेट उठाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि हम पहले जो सबसे लास्ट में रखी हुई प्लेट है हम उसको उठाने वाले हैं। तो बिल्कुल इसको हम क्या बोल रहे हैं, इसको ही हम stack यहाँ पर बोल रहे हैं, ठीक है, इसको ही हम stack यहाँ पर बोल रहे हैं, ठीक है। आगे अगर मूव करोगे तो वाओ, ठीक है, अब आप इसको कुछ भी कह सकते हो। तो अब इसके अंदर एग्जाम्पल लेते हैं। ये तुम्हारी मम्मी ने जब इसको बना के रखा, पका के रखा, तो पहले ये वाला रखा होगा, ठीक है, अब फिर उसके बाद में इसको रखा, तो ये हमारा फर्स्ट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है, ये फोर्थ है, ठीक है, फिर सेक थर्ड वाला रखा, फिर आपके पास फोर्थ वाला है। तो ऐसे ही एक के ऊपर एक के ऊपर एक stack आपका आता गया। तो अब अगर आप आते हो इसको खाने के लिए, ठीक है, तो आप पहले पहले इसी को उठाओगे, ऑब्वियस सी बात है, ऐसा तो नहीं कि हम नीचे से उठा लेंगे, ठीक है, चलो वो अलग बात है अगर आप उठा भी लेते हो, लेकिन हम नॉर्मल केस के अंदर बात करेंगे। तो ये क्या है कि जो लास्ट में रखा गया है, यानी कि जो लास्ट में इन हुआ है, वही फर्स्ट में क्या होगा, आउट होगा। ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। हम नॉर्मल केस के अंदर बात करते हैं, राइट। आप हो, हो, आप उठाने को तो कहीं से भी उठा सकते हो, ठीक है, ठीक है। चलिए अब आपको ये चीज़ भूलनी नहीं है, क्या लीफो के ऊपर काम है जो करते हैं, करता है हमारा stack. सो अगर एल की बात करेंगे तो L means last, in in I की बात करेंगे तो इन, इसका मतलब है इन, ठीक है। एफ की बात करेंगे तो इसका मतलब है फर्स्ट, एक सेकेंड, ठीक है, इसका मतलब है आपके पास में फर्स्ट, और अगर ओ की बात करेंगे तो ये है हमारे पास में आउट, तो लास्ट इन फर्स्ट आउट, ठीक है, इसकी फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट कह सकते हो, ठीक है। बाकी आपके पास करेक्टरिस्टिक्स आती हैं तो उसके अंदर आपको लिखना होगा कि भाई ये लास्ट इन फर्स्ट आउट के मैनर के ऊपर काम करता है। हाँ बेटा, ये क्लास ट्वेल्थ आपको दिखाई दे रहा है ना, तो ऑफकोर्स ये क्लास इलेवेंथ नहीं है। प्रीति है ना, जब आपको पता है कि आप जो है मूवी बिना टाइटल देखे तो जाते नहीं होंगे, है ना। जब बाहुबली का नाम लिखा हुआ है तो ऑफकोर्स बाहुबली, अंदर जाके वो के जी एफ नहीं चला रहे, ठीक है। तो यानी कि टाइटल में अगर ट्वेल्थ लिखा है तो ऑफकोर्स ये ट्वेल्थ की क्लास है, है ना। अब आगे चलेंगे, अब देखिए वाओ ऐसा हो जाए तो, है ना, कई बच्चे सोच रहे होंगे। तो चलो अब ये क्या है, ये हमारे पास में एक अनस्ट्रक्चर्ड तरीके से पड़ा है, ठीक है, अनस्ट्रक्चर है मतलब यहाँ पर पता ही नहीं चल रहा है कितने कितने नोट हैं, कैसे हैं। तो आपके पापा ने बोला क्या कि इनको अच्छे से रख दो, ठीक है, मैनेज करके। तो आप क्या करते हो, अगर आप बात करोगे यहाँ पर, तो हम सबसे पहले अगर रखेंगे इसको बेटर तरीके से समझने के लिए, हम इसके अंदर से आ, इसको हटा देते हैं, तब आप और अच्छे से समझ पाओगे, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर क्या हो रहा है, आपके पास में एक जो है यहाँ पर गट्टी हमने रख दी, फिर उसके ऊपर, उसके ऊपर, उसके ऊपर, उसके ऊपर, उसके ऊपर। अब जब आप इसमें से उठाओगे तो आप क्या करोगे, ऐसा मत बोलना मैम कि हम सारे उठाएंगे, ठीक है, बिल्कुल हम जो लास्ट में रखा है तो हम ऑब्वियस सी बात है कि हम उसको उठाएंगे, ठीक है, फिर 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 फिर, तो यही आपका stack है, ठीक है। जब आपने रखा तो आपने एक stack की तरह रखा, तो जब आप इसमें उठाओगे तो आप जैसे आपने लास्ट वैल्यू रखी, मतलब लास्ट जो रखा आप उसको पहले उठाने वाले हो, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि ये हमारा क्या है, stack है। तो stack हमारा जो काम करता है वो लीफों के ऊपर करता है, लास्ट इन फर्स्ट आउट के ऊपर, ठीक है। अब आगे मूव करते हुए बात कर रहे होंगे किसके बारे में, टॉप के बारे में। तो देखिए अब यहाँ पर टॉप क्या होता है, टॉप आपके पास में होता है जो रिसेंटली एडेड वैल्यू होती है, ठीक है, मतलब लास्ट में जो वैल्यू आपकी ऐड हुई है। जैसे अगर हम इसकी बात करें तो फिलहाल के लिए दिस इज योर टॉप, ये क्या है, टॉप है। बट अगर हम आगे जाएंगे तो अब हमारा टॉप क्या हो जाएगा, इंक्रीज, यानी कि ये बन जाएगा। अब हम और आगे जाएंगे तो टॉप हमारा ये हो जाएगा, टॉप हमारा ये, टॉप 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 टॉप। तो जब हम वैल्यू डिलीट करेंगे तब हम टॉप की वैल्यू को कम करते जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। A stack is a collection of data items, जिसमें हमारा डेटा रखा होता है, that can be accessed only Only that can be accessed at only one end, जिसको हम टॉप कहते हैं, ठीक है। तो देखिए इसमें एक ही तरफ से वैल्यू को डालेंगे, एक ही तरफ से वैल्यू को निकालेंगे। तो जिस तरफ से आपकी वैल्यूज़ डाली जा रही है, ठीक है, तो जो आपकी वैल्यू अभी फ़िलहाल के लिए है वो आपका टॉप, फिर दूसरी वैल्यू, फिर तीसरी, फिर चौथी, तो वो आपका टॉप हो गया यहाँ पर एक एंड उसका। Item can be inserted और deleted in a stack only at the top. Top से ही उसको डिलीट किया जा सकता है, टॉप से ही उसको, अ, जो है इंसर्ट, इंसर्ट किया जा सकता है, मतलब टॉप की ही वैल्यू है जो आपकी चेंज होगी। तो जैसे ही कोई नई वैल्यू आई, टॉप की वैल्यू वो हो गई। अब जैसे ही वो वैल्यू डिलीट हुई तो टॉप की वैल्यू डिक्रीज हो गई। अब ये चीज़ें अगर आपने थोड़ी बहुत की होंगी तो आपको शायद समझ में आ रहा होगा। अगर आपने बिल्कुल भी stack नहीं पढ़ा तो आपको शांति से बैठ करके सिर्फ सुनने की ज़रूरत है फ़िलहाल के लिए, ठीक है। हम्म, मेरे को चैट सेक्शन पढ़ने के ये, ये कुछ ऐसा फील हो रहा है कि, अ, इसमें से कोई भी बच्चा, कोई भी बच्चा जो computer science का तो बिल्कुल भी नहीं है, दूर दूर तक, बिल्कुल एक भी बच्चा ऐसा नहीं है जो computer science से बिलोंग करता है, है ना। ये किसी भी और सब्जेक्ट के हो सकते हैं, बट सी एस के नहीं बच्चे हो सकते हैं। चलिए खैर, अब आगे मूव कर रहे होंगे तो कहते हैं कि the last item inserted in stack is first one to be deleted. अभी तक हम इसी के बारे में तो चर्चा कर रहे थे, है ना, इसी के बारे में तो हम चर्चा कर रहे थे। तो therefore a stack is called last in first out data structure, ठीक है। तो इसमें दो मेन ऑपरेशन आपके होंगे, एक को आप पुश बोल रहे होंगे, दूसरे को आप पॉप बोल रहे होंगे, ठीक है। अब बस आगे मूव करेंगे। देखो अगर आपने ये फर्स्ट टाइम कर रहे हो ना ये वाली चीज़, तो आपको सिर्फ इतना कहेंगे कि तसल्ली रखो, शांति से बैठ करके सुनो, ठीक है। उसके बाद में इसका प्रैक्टिकल करना, फिर से दोबारा चैप्टर को पढ़ना, इसी वीडियो को चला करके फिर से प्रैक्टिकल करना, ठीक है। तो ये चीज़ें धीरे-धीरे समझ में आएँगी। ये बिल्कुल उसी तरीके से है जैसे कभी नर्सरी क्लास के अंदर आप पहले दिन आए और आपको ए बी सी डी सिखा दी, तो हम सोच रहे थे ये क्या उल्टे मिलटे लिख लिख करके हमें समझा रहे हैं, है ना। उस वक्त हमें वो भी चीज़ बड़ी टफ लग रही थी। अब इतने सालों की प्रैक्टिस के बाद में शायद एक सांस में हम ए टू जेड बोल जाएं, है ना। जब टू की टेबल याद करवाई थी या सीखी थी उस टाइम पर, तो यानी कि वो चीज़ें हमें टफ लग रही थी क्योंकि वो उस टाइम पर पहली बार सीख रहे थे। तो वैसे ही आपके पास में stack है यहाँ पर तो होगा, क्योंकि आपका बैकग्राउंड इतना कोई प्रोग्रामिंग वाला नहीं रहा है कि आप बहुत बड़े प्रोग्रामर रह चुके हो और आपको एक ही बार में चीज़ें समझ में आ रही हैं, नहीं आ रही होंगी, ठीक है। तो ये चीज़ें कहने का मतलब है धीरे धीरे आएंगी, आप ही के साथ नहीं हो रहा है, ये सबके साथ हुआ होगा जो कि सबसे पहले पहले प्रोग्रामर की कैटेगरी में आते हैं या फिर नई नई प्रोग्रामिंग है जो सीखते हैं, ठीक है। अब टॉप आपको समझ में आ गया कि क्या हो रहा है, इसका थ्योरी समझ में आ गया, प्रैक्टिकली इसको कुछ देखेंगे।
<coughs> अब यहाँ पर एक ऑपरेशन होता है, जैसे आपको बोला कि पुश और पॉप होते हैं, दोनों के बारे में समझाएंगे, बट उससे पहले देखते हैं पीक। पीक का मतलब होता है झांकना। झांकना बोले तो यानी कि अगर हम इसके सेंस में बात करें, किसके, stack के सेंस में, तो हमने कुछ ऐसे किया तो ये मेरा टॉप टॉप ये हमारी वैल्यू आ गई यहाँ पर। तो अभी टॉप हमारा क्या है, ये है। जस्ट आप यहाँ पर क्या करने की कोशिश कर रहे हो कि टॉप की वैल्यू को जस्ट देख रहे हो, ठीक है। जैसे कि आपकी मम्मी ने एक रोटी रखी, दूसरी रखी, तीसरी रखी, तो एक stack बन गया। तो अब आपने जस्ट ऊपर जो टॉप पर रोटी पड़ी है आपने सिर्फ उसको देखा है, दैट इज कॉल्ड पीक, आपने खाया नहीं है उसको, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, उस वैल्यू को जस्ट हम देख रहे हैं, उसकी उसके अंदर कौन सी वैल्यू है, हम उसको सिर्फ गेट कर रहे हैं, कुछ डिलीट विलीट नहीं कर रहे हैं उसके अंदर से। हाँ बेटा एक बार पहले समझा तो दें, ठीक है, फिर ही आपको प्रैक्टिकल कराएंगे। मैं अगर आपको जस्ट डायरेक्ट प्रैक्टिकल विंडो पर ले जाऊं, वहां मैं जाके बोलूं ये पीक होता है, तो समझ में आएगा नहीं ना। तो stack के हमारे पास में तीन क्लासेस हैं, ठीक है। तो आज हमारी क्लास है जिसमें हम इंट्रो करा रहे हैं, ऑफ कोर्स प्रोग्राम भी बताएंगे, ठीक है। तो तसल्ली रखो थोड़ी सी। अब इसके अंदर एक ऑपरेशन आता है दैट इज ओवरफ्लो, ठीक है। अब ओवरफ्लो वाली सिचुएशन आपके पास में तब बनती है कि जैसे आपके stack का जो साइज है, ठीक है, वो आपने रखा है कि भाई इसमें पांच वैल्यूज आ सकती हैं, ठीक है, पांच वैल्यूज आ सकती है। पहली दी आपने, दूसरी दी आपने, तीसरी दी आपने, नेक्स्ट आपने दी, कितनी होगी, एक दो तीन चार, तो फिर नेक्स्ट वैल्यू दे दी। अब इसमें आप क्या करते हो, अगली वैल्यू डालने की कोशिश करते हो, तो यानी कि वो आपका stack ऑलरेडी फुल हो चुका है। अब आप उसमें अगर कोई और वैल्यू डालने की कोशिश करोगे तो ऐसी सिचुएशन को आप ओवरफ्लो का नाम दे देंगे। क्या नाम दे रहे होंगे? बिल्कुल ओवरफ्लो का नाम दे रहे होंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास ओवरफ्लो वाली कंडीशन है जो आ जाएगी। अब वैसा ही अंडरफ्लो है। अंडरफ्लो जैसे कि अगर मैं गिलास जो मेरे पास में पानी का है, ठीक है, अब वो खाली है, अब मैं उसमें से पीने की कोशिश करूंगी, तो वो सिचुएशन क्या होती है, अंडरफ्लो। अगर प्रोग्रामिंग इस stack के सेंस में बात करें तो आपका stack बिल्कुल खाली है, लेकिन फिर भी आप कह रहे हो कि भाई डिलीट करो, डिलीट करो, डिलीट करो। क्या डिलीट करें जब उसमें कुछ है ही नहीं है। तो पॉपिंग ऑपरेशन यानी कि पॉप का मतलब होता है डिलीट करना। तो यानी कि अगर आप पॉप के लिए बार बार कमांड डालते हो तो फिर वो कैसे करेगा, ये अंडरफ्लो हो जाएगा। यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जिसके ऊपर आपको नोट देने की जरूरत है, दैट इज अंडरफ्लो। जब आपको समझ में आ गया बस वही है। अब ओवरफ्लो वाली कंडीशन देखिए, अगर आप stack की बात करते हो तो stack में व्हाट इज अंडरफ्लो, आपको पता होना चाहिए। जब हम पाइथन के लिए बात करेंगे तो पाइथन में हम लिस्ट का यूज़ करेंगे और लिस्ट के थ्रू हम stack को अचीव कर रहे होंगे। तो लिस्ट के अंदर हमारे पास में हम अपेंड फंक्शन का यूज़ करेंगे, हम इंसर्ट वगैरह का यूज़ करेंगे। जब भी हमें वैल्यूज़ को इंसर्ट करना होगा किसमें, लिस्ट में, क्योंकि लिस्ट को हम मान करके चलेंगे क्या, stack. तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा कि हमारी जो लिस्ट है ना वो है म्यूटेबल। पाइथन के अंदर हम लिस्ट में कितनी भी वैल्यूज़ को जोड़ सकते हैं, इसमें कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं होती है कि इसका साइज कभी भी फिक्स नहीं होता है, मतलब ये कहने की बात है। तो जब पाइथन का हम यूज़ करते हैं, उसमें हम लिस्ट यूज़ करते हैं, तो उसका साइज़ कभी हम देते हैं क्या? अगर आपने इलेवेंथ क्लास का थोड़ा सा आपको याद होगा कि कभी हमने लिस्ट जब लिया था तो क्या उसका साइज़ कभी फिक्स किया था? नहीं, आप तो उसमें जब मन चाहा अपेंड इंसर्ट कर दिया। तो यानी कि पाइथन के केस में कभी भी ओवरफ्लो की कंडीशन तब तक नहीं बनेगी जब तक आपके कंप्यूटर की मेमोरी है जो खुद से नहीं भर जाती। ठीक है, अगर वो खुद से भर गई तब तो अलग बात है, ठीक है, नहीं तो आपके पास में ओवरफ्लो नाम की कंडीशन सिचुएशन कभी आती नहीं है, क्योंकि आप यूज कर रहे होते हैं किसका, बिल्कुल पाइथन का यूज यहाँ पर कर रहे होते हैं। ठीक है, हाँ। अब आगे कुछ यहाँ पर बात कर रहे हैं किसके बारे में, पुश के बारे में। तो ये जो मेन ऑपरेशन आपको देखना है, so that is push. Push के अंदर क्या चीज़ है कि आप अपने stack के अंदर वैल्यूज़ को डाल रहे हो, उसी को क्या बोलेंगे, पुश करना। तो यानी कि जैसे आपने पाँच किया तो इसको हम इस टर्म को नाम क्या देंगे, पुश का। फिर सिक्स डाला, फिर मैंने कुछ भी और वैल्यू डाली, so that is called push. तो लास्ट जो वैल्यू इसको हमने टॉप बोला है। पहले अगर ये डाला होता तो ये टॉप था, ये टॉप, ये टॉप, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉप, यानी कि आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि stack के अंदर जिस एंड से हम डालते हैं उसी एंड से हम निकालते भी हैं। तो यानी कि जैसे ही आपने पाँच छः सात डाला तो जब निकालोगे तो ये सात पहले निकलेगा, ठीक है। आप इसको नहीं निकाल सकते हो क्योंकि फिर अगर निकालने की कोशिश करोगे या करोगे तो फिर वो stack नहीं होगा, ठीक है, वो फिर आपके पास stack नहीं होगा, राइट। तो अब मैंने इसको निकाला, इसको निकाला, तो आपके पास में क्या है, दैट इज कॉल्ड पॉप। अब इसको ध्यान से देखिए, ये क्या हो रहा है, पुश हो रहा है, आपके stack में वैल्यूज पुश हो रही है। अब आपके यहाँ पर देखो, इसमें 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 यहाँ पर ध्यान देना, पुश, फिर वैल्यू पुश हुई, पुश हुई, अब stack फिल हो गया तो अब आप पॉप करा रहे हो, यानी कि वैल्यूज को बाहर निकला निकाल रहे हो।
ठीक है, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान देनी है कि ये क्या होता है आपका stack, जिसके दो ऑपरेशन है मेन, ठीक है। आप यहाँ पर तो इन दोनों को ही देखने वाले हो पाइथन के अंदर तो, ठीक है, इसका तो कोई सेंस भी नहीं बैठेगा। वैसे अगर इसको देखोगे तो आप देख सकते हो, ठीक है, कैसे करोगे stack माइनस वन करके, क्योंकि अगर आपने लिस्ट अच्छे से किया है ना तब आपका ये बहुत अच्छे से हो जाने वाला है। तो चलिए अब हम इसको प्रैक्टिकली अप्रोच के साथ में देख लेते हैं, ठीक है। अभी तक जो चीज़ें आपको बोल बोल करके बताई, अब उन चीज़ों को कैसे आप अचीव कर रहे होंगे प्रोग्रामिंग के अंदर। कलम सिंह, आप कौन सी क्लास के अंदर हो, पहले तो ये बताओ, किस क्लास के बारे में बात कर रहे हो आप? ट्वेल्थ के बारे में बात कर रहे हो, बट अभी फ़िलहाल के लिए क्या कर रहे हो? देखिए अब हम पाईचार्म को एक बार ऑन कर लेते हैं, ठीक है, एक सेकंड रुकिए। वेट, अभी थोड़ा सा ये हो रहा होगा ना, मतलब ये हैवी सॉफ्टवेयर है थोड़ा सा, ठीक है, तो इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है, वेट करो थोड़ा सा बेटा, हैवी सॉफ्टवेयर है, ठीक है, तो वो जब स्टार्ट होगा तो वो टाइम लेगा ही लेगा, ठीक है, बिल्कुल। तो हमें इस कुछ नहीं करना, हमें जस्ट वेट करना है, ठीक है, बिल्कुल। अभी इसको अपडेट होने दो, उस ये जो है सॉरी स्टार्ट होने दो, तो अब फिर हम के अंदर चीज़ें करें। हो गया मेरे, ठीक है। अब हम इसको साइड कर साइड करते हैं। अब देखिए हमने कितने क्या क्या चीज़ें इसके अंदर करनी थी, ध्यान दीजिए। हम यहाँ पर करने वाले हैं जी बिल्कुल पुश, ठीक है, राइट। फिर हम लोग यहाँ पर करेंगे पॉप, यानी कि जिसको आप बोल रहे हैं क्या, डिलीट, ठीक है। फिर हम यहाँ पर करने वाले हैं जी पीक, यानी कि सिर्फ वैल्यू को देख रहे हैं, और फिर हम लोग यहाँ पर डिस्प्ले करने वाले हैं अपने पूरे के पूरे stack को। तो ये तीन ऑपरेशन हम यहाँ पर परफॉर्म करें, चार ऑपरेशन सॉरी हम परफॉर्म करेंगे, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर जाऊँ, अब बच्चे बड़े ध्यान से देखना, ठीक है, एक, दो, तीन, चार, राइट। अब हम क्या करते हैं, इसके फंक्शंस बना लेते हैं। तो हमारे पास में एक फंक्शन बना लिया हमने पुश, ठीक है, उसके अंदर जब करेंगे काम करेंगे, एक बार इसको छोड़ देते हैं बना करके, डेफ। दूसरा हम पीओपी फंक्शन पॉप बनाएंगे, काम करेंगे जब करेंगे, एक बार छोड़ देते हैं। फिर, फिर हम अगला फंक्शन बनाएंगे जो कि हमारा होगा पीक फंक्शन, ठीक है, काम जब करेंगे तब करेंगे, एक बार छोड़ देते हैं। डेफ डिस्प्ले करेंगे करेंगे, ठीक है। अब आते हैं नीचे, ठीक है। तो यानी कि हमने चार फंक्शन यहाँ पर वैल्यू जब हमें डालनी होगी stack में, तब हम ऑफ कोर्स जनरल सी बात है कि हम लोग पुश के अंदर जा रहे होंगे, ठीक है, कि वैल्यू को पुश करने के लिए यानी कि अपेंड करने के लिए। और जब हमें वैल्यू को डिलीट करना होगा, अच्छा ये इधर आ रहा है क्या, मैंने ध्यान नहीं दिया एक्चुअली, दिखाओ तो एक सेकेंड, दिखाओ तो इधर हो रहा है, इधर कर, हम्म अब सही है मेरे, ठीक है। चलिए अब हम क्या करेंगे, हाँ अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर मैंने क्या किया, पुश किया, पॉप किया, पीक किया और डिस्प्ले किया, राइट। अब आपको यहाँ पर एक मेन्यू ड्रिवन प्रोग्राम बता रहे हैं, उस प्रोग्राम के अंदर आप यूज़र से चॉइस डलवाओगे उसकी, ठीक है। यूज़र आपको बेसिकली बताएगा कि अब तुम इसमें ये वाली मुझे अभी पुश करना है, पॉप करना है। जैसे कि हम जो चीज़ आपको कह रहे हैं उसके लिए हम एक वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं और जिसके अंदर हम इनपुट करा लेते हैं क्या, और वो करवाते हैं चलिए यूज़र की चॉइस, ठीक है, जो मैं अभी चीज़ आपको कह रही हूँ। तो हम यूज़र को कह रहे हैं हे यूज़र, ठीक है, एंटर। सो यूज़र हमारा एंटर करेगा, तो अब मैंने स्लैश एन लगा दिया, यानी कि नई लाइन में वन फोर हम यूज़र को मैसेज दे देंगे पुश के लिए, ठीक है। फिर मैं कहूँगी टू फोर पॉप, ठीक है। फिर मैसेज दे दूँगी थ्री फोर हमारे पास पीक है, ठीक है। अब नेक्स्ट मैंने दे दिया फोर फॉर किसके लिए, डिस्प्ले के लिए, ठीक है। अब फाइव दे देते हैं, ठीक है, फॉर एग्जिट, राइट। तो ये मैंने एक यूज़र के लिए मैसेज दे दिया कि यूज़र तुम एंटर करो एक, अगर तो तुम्हें पुश करानी है अपने stack के अंदर वैल्यू, दो अगर तुम्हें पॉप करना है यानी कि वैल्यू को उठाना है, डिलीट करना है, ठीक है। पीक जस्ट तुम डिलीट नहीं कर रहे हो, तुम ये चेक कर रहे हो कि रिसेंटली कौन सी वैल्यू डाली गई है, तुम इसको जस्ट चेक कराना चाहते हो। अभी सही आ रहा है ना? हम्म, बिल्कुल। अब आपके पास में आता है फिर चार नंबर की, अगर आपको सिर्फ डिस्प्ले कराना है तो आप चार एंटर करोगे, अगर आपको कुछ नहीं इनके अंदर से सो दैट मीन्स आप इसमें से एग्जिट करना चाहते हो। अब ये जितना भी डेटा है या चीज़ें हैं उसको आप एक इन्फिनिटी लूप के अंदर चलाओगे, ठीक है। आप एक इन्फिनिटी लूप यहाँ पर चला रहे हो जिसको कि हम वाइल के अंदर करेंगे, ठीक है, मतलब हमारा चलता जाएगा जब तक यूज़र की चॉइस होगी, ठीक है। अब हम यूज़र की चॉइस के अकॉर्डिंग कह देते हैं कि अगर यूज़र की चॉइस है जी एक, तो आप क्या कर दो, तो आप पुश नाम के फंक्शन को कॉल कर दो, ठीक है। क्या कराने के लिए जी, वैल्यू को एंटर कराने के लिए। सो एल एफ का यूज़ करेंगे। अब एलिफ के अंदर हमारे पास में कंडीशन है जो हमारी होगी दो, तो अब मैं क्या करूँगी, पॉप को कॉल करूँगी। अब ये चीज़ें बहुत बेसिक हैं जो आप लोग कर चुके हो किसके अंदर, अपने वर्किंग विद फंक्शन के अंदर, ठीक है। अब एलिफ किया तो मैंने कहा C H is equals to equals to three, ठीक है। अब मैंने क्या करना है जी, पीक, ठीक है। अब मैं एलिफ के अंदर आती हूँ और मैं कहती हूँ कि अगर C H is equals to equals to four है तो मेरे को डिस्प्ले नाम के फंक्शन को कॉल करना है, और एल्स क्या करेंगे, प्रिंट कर देंगे कुछ भी थैंक यू या बाय बाय के मैसेज के साथ में, और हम ब्रेक मार के बाहर आ जाएंगे। अब इतना सा जो एग्जीक्यूशन किया है आपने पोर्शन, उसको एक बार मैं आपको समझा दूं कि एक्चुअली में हुआ क्या है, ठीक है, या फिर इसमें ना समझा के वर्ड में समझा देते हैं। हम्म हाँ बेटा, कमेंट सेक्शन में ऐसे कोई सवाल नहीं होते जिसका मैं जवाब दे सकूं, ठीक है। तो यहाँ पर वो बच्चे नहीं आते हैं जिनको मैं टारगेट कर रही हूँ, यानी कि ट्वेल्थ क्लास के बच्चे, ठीक है। तो आधे से ज़्यादा जो जनता होती है वो आईटी वाली नहीं होती है, मतलब सीएस बैकग्राउंड वाली नहीं होती है, ठीक है। तो आधे से ज़्यादा बच्चे कुछ भी कमेंट करते हैं, तो अब आप कुछ भी का तो जवाब नहीं करोगे ना, क्योंकि आपका पर्पस क्या है यहाँ पर, पढ़ाना, ठीक है। तो इसलिए मैं चैट सेक्शन को आंसर नहीं करती हूँ, ठीक है। होप समझ में आ गया होगा। चलिए, जो अगर इससे रिलेटेड चीज़ होगी तो वो मैं बता दूंगी।
ठीक है बेटा, आपने कुछ डाउट पूछा ही नहीं है, आपने कहा हेलो मैम, है ना। अब चलती हुई क्लास में मैं हेलो मैम का जवाब अभी तो नहीं दे सकती, है ना, आपने कुछ पूछा ही नहीं है। तो अगर आप पूछोगे तो ऑफ कोर्स आंसर का जवाब, आपके क्वेश्चन का जवाब तो ज़रूर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर गौर से गौर करना, क्या चीज़ करना, गौर से गौर, क्योंकि अगर मैं आपकी हर एक बात का जवाब दूंगी तो आप खुद कहोगे कि अरे मैम पढ़ाओगे कब, हाँ ठीक है। तो कहने का मतलब है कि शांति से पढ़ो। हम्म, हम्म। अब देखो इसके अंदर क्या चीज़ हो रही है, हमारा पेन कहाँ पर है, बिल्कुल देखो ध्यानपूर्वक, ये सेलेक्टेड है आई थिंक, हाँ अब सही है। तो देखिए अब यहाँ पर क्या हो रहा है, हम ऑपरेशन परफॉर्म करा रहे हैं, कौन सा, पुश यहाँ पर, फिर हम क्या करा रहे हैं, पॉप यहाँ पर, फिर क्या करा रहे हैं, पीक यहाँ पर। मेरे ख्याल से अभी आ जाना चाहिए, है ना। हम्म हम्म एक मिनट रुक जाओ, मेरे को लगता है हम यहाँ से उड़ गए हैं। हाँ बेटा मैं ध्यान ही नहीं दे रही हूँ, मैंने एक बार भी नहीं देखा किसके बारे में बात कर रहे हो, क्योंकि जब आप चलते हो ना रास्ते पर तो आपका ध्यान आगे होता है, इधर उधर जो कूड़ा करकट पड़ा होता है तो आप उसकी तरफ थोड़ी ना देखते हो। वही चीज़ यहाँ पर है। चलिए अभी यहाँ पर बड़े ध्यानपूर्वक आप चीज़ों को सुनोगे जब मैं यहाँ पर इसको ले लेती हूँ, ठीक है। तो आप क्या कर रहे हो, अगर हम नीचे चलेंगे तो हमने क्या कहा, हमने यूज़र को कह दिया यूज़र यूज़र चॉइस बता, ठीक है। तो यूज़र हमको कहता है कि हमको ना एक एंटर करना है, ठीक है। अगर मान लो यूज़र की चॉइस होती है एक, तो आपकी चॉइस इसके साथ मैच कर जाती है, तो आप क्या कर रहे हो यहाँ पर, सीधा सीधा पता है अगर आपने डब्ल्यू डब्ल्यू एफ किया हुआ है तो आप कॉल कर रहे हो, और कॉल करके आप कहाँ आ जाते हो, यहाँ आ जाते हो। जब आप कॉल करके यहाँ आओगे तो यहाँ जो काम कराना है वो काम कराओगे। अब अगर यूज़र की चॉइस यहाँ पर ये देखिए दो हो जाती है, ठीक है, दो का मतलब है पॉप, तो यानी कि ये आपका मैच करेगा और यहाँ से आप कॉल करके किधर आओगे, बिल्कुल अगर आप यहाँ से देखोगे इसके अंदर, ठीक है। फिर तीसरा अगर आपकी चॉइस थ्री होती है तो आप पीक करने के लिए बिल्कुल कहाँ पर जा रहे होंगे, पीक फंक्शन के अंदर। अगर आप कहते हो कि just you want to see कि हमारे पास में, हमारे stack में कितने एलिमेंट्स आ चुके हैं, तो यानी कि मेरी चॉइस चार है, और अगर यूज़र की चॉइस एक दो तीन चार के अलावा कुछ भी और होती है तो आप क्या करेंगे, थैंक यू का मैसेज प्रिंट करा के आप ब्रेक करके अपने लूप से बाहर आ जाए। आपने आपने कहाँ पर देना चाहते हो स्ट्रिंग, कहाँ पर देना चाहते हो स्ट्रिंग। अब नेक्स्ट, जो ये अधूरे काम हमने छोड़े हैं, कौन से वाले, ये ऊपर वाले। अब देखिए जैसे ही आपके पास में वैल्यू जो है उसकी यूज़र की चॉइस बनती है कि पुश करना है। अब आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि भाई साहब पुश करना क्या है, डालना क्या है आपको, वैल्यू तो बताओ आप यहाँ पर। तो अब आपको यूज़र वो वैल्यू बताएगा, तो ये आपकी मर्ज़ी है, आप नीचे भी वैल्यू इनपुट करा सकते थे और यहाँ पर भी। नीचे कहाँ, जहाँ से फंक्शन कॉल हो रहा था, ठीक है। तो आप यहाँ पर वैल्यू को इनपुट करा रहे हो, ठीक है, हाँ आप चाहे स्ट्रिंग भी करा लो, कोई टेंशन नहीं है। एंटर वैल्यू, ठीक है। तब आप क्या करोगे, अब आप stack डॉट अपेंड करोगे। अब यहाँ पर ये kit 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 हो रहा है, वही तो बता रहे हैं ना। अब यानी कि आपको क्या करना चाहिए था, यहाँ पर सबसे पहले stack को डिक्लेयर कराना चाहिए था। अब वो कहेगा stack किस में वैल्यू डालना है, अब कैसे वैल्यू डालनी है, of course append function call करेंगे और क्या डालना है जी, वैल्यू। सो आपकी वैल्यू इसके अंदर हो गई जी append, that's it, so simple so easy. ये चीज़ किस तरीके से क्यों इतनी इजी है, क्योंकि आप पाइथन का यूज़ कर रहे हो। पाइथन के अंदर हर चीज़ इजी है और वैसे ये भी इजी। अब आप नीचे आते हो और कहते हो पॉप, ठीक है मैम, पॉप का मतलब यानी कि अब पॉप जब आप करने आओगे ना तो आप एक चीज़ का ध्यान रखोगे कि जैसे अगर आपको गिलास से पानी पीना है तो आप पहले गिलास की तरफ देखोगे कि गिलास में पानी तो होना चाहिए ना, तभी आप पानी पी भी सकते हो। वही चीज़ यहाँ पर होगी, ठीक है, वही चीज़ कहाँ होगी, यहाँ पर होगी। आप stack में से वैल्यू को डिलीट कराने आ रहे हो तो आपको पहले ये चीज़ पता होनी चाहिए कि भाई stack के अंदर कुछ तो हो, नहीं तो कौन सी कंडीशन होगी, अभी अभी पढ़ा था ना, अंडरफ्लो वाली कंडीशन हो जाएगी। तो हम यहाँ पर क्या कर रहे होंगे, अपने stack के बारे में पता कर रहे होंगे कि हमारा stack कहीं खाली तो नहीं है। अगर खाली है तो हम यहाँ पर एक प्यारा सा मैसेज दे देंगे, stack इज फुल, ठीक है। तो हम अंडरफ्लो का एक मैसेज दे करके यहाँ से ब्रेक कर देंगे। क्या कर देंगे? ब्रेक। अदरवाइज आप क्या कर सकते हो, ब्रेक करने की वैसे ज़रूरत नहीं है, हम्म, ब्रेक करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप कौन सा लूप यूज़ कर रहे हो, है ना। तो फिर हमारे पास में एल्स, ठीक है, अब हम आते हैं नीचे। अब यहाँ पर मुझे क्या करना है, मेरे stack के अंदर से वैल्यू को डिलीट करना है। तो आपको ये चीज़ मैंने बताई थी, अगर हम ऊपर जाएंगे और यहाँ पर ये चीज़ मैंने आपको बताई थी, that is क्या कि जब भी stack से वैल्यू रिमूव होगी ना तो ये वाली शर्त पर होगी जो कि लीफो है, जो वैल्यू लास्ट में आई है ना वही फर्स्ट में जाएगी भी। तो अगर आपने यहाँ डाला पाँच नौ दस, तो अगर आप वैल्यू को पॉप करोगे तो यानी कि दस को पॉप करोगे। अब आपको ये चीज़ पता है कि अगर आप लिस्ट का यूज़ करते हो तो लिस्ट में डिलीशन के लिए एक फंक्शन यूज़ होता है, कौन सा? पॉप फंक्शन। वैसे सब कुछ स्मॉल में आएगा। तो ये फंक्शन कैसे डिलीट करता है, आप इलेवेंथ क्लास का किस्सा याद करो, नहीं याद है तो यहाँ पर आपको दोहरा दिया जाएगा। तो अब आप क्या कर रहे होंगे, प्रिंट करा दो चाहे वापस भेज दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आपका जो stack है ना उसके अंदर से वैल्यू को आप पॉप करेंगे। तो पॉप के अंदर यदि आप यहाँ पर इसके पैरामीटर में कुछ नहीं देते हो, एग्जैक्टली हम्म, कल मेरी क्लास नहीं हुई थी बेटा, एल डॉट पॉप, बिल्कुल stack डॉट पॉप, बिल्कुल। तो हम देखिए अगर इसके अंदर कुछ नहीं देते हैं तो हम पाइथन में क्या करते हैं, लिस्ट का यूज़ करते हैं। तो लिस्ट के अंदर क्या होता है कि जब भी हम कि जब भी हम पॉप के अंदर कुछ नहीं देते ना तो वो बाय डिफ़ॉल्ट क्या करता है, लास्ट से वैल्यू को डिलीट कर देता है। और हमें यही अचीव करना है किसके अंदर, stack के अंदर, ठीक है। तो अब हमारे पास में पुश हो गया, पॉप हो गया, ठीक है। अब हम पीक कर लेते हैं। तो पीक का यहाँ पर क्या मतलब है, पीक का मतलब यहाँ पर है कि जो हमारे टॉप की वैल्यू है, टॉप की वैल्यू कौन सी है जी, लास्ट वैल्यू, तो वो हमें क्या है यहाँ पर देखनी है, ठीक है। सो हम कहेंगे टॉप वैल्यू इज, सो कैसे देख पाएंगे, हमारे पास stack है, stack के अंदर आप लिस्ट में नेगेटिव इंडेक्सिंग नाम की चीज़ भी होती है। तो अब आप क्या करेंगे, माइनस वन यहाँ पर दे देंगे। क्या कर, क्या दे देंगे, माइनस वन बिल्कुल आप दे देंगे। तो ऐसा करने से क्या होगा, आपकी जो लास्ट वैल्यू है आपके stack की, बिल्कुल लास्ट जो आपके stack की वैल्यू है वो आपको डिस्प्ले हो जाएगी, और जो कि आप करना चाहते हो एग्जैक्टली पीक के अंदर।
बस, या फिर लेंथ माइनस वन करके भी कर सकते थे, बट हम इतना क्यों करें, ठीक है। अब हम इतने को रन करते हैं, अगर इसमें कोई दिक्कत है तो हमें पता चल जाएगा। वैसे हमने डिस्प्ले अभी तक किया नहीं है, हम जस्ट इतने को करते हैं। पैरामीटर किसके पैरामीटर में माइनस वन देंगे, माइनस वन किसके पैरामीटर में देंगे, कौन से फंक्शन के पैरामीटर की बात कर रहे हो? तो देखिए अब हम यहाँ पर एंटर करते हैं, मान लीजिए एक, ठीक है, तो वैल्यू पुश किया बारह, ठीक है, फिर हमने एक एंटर किया, मान लो नाइन्टी किया। तो अभी देखो चलिए हम ऐसा करते हैं कि पीक कर लेते हैं। पीक का मतलब तीन प्रेस करना है। तो तीन हमने जब किया तो इसने बताया कि आपके पास में टॉप की वैल्यू नाइन्टी है, जो कि हमने लास्ट लास्ट अभी डाली है। चलो for better understanding one more value, तो हम सेवेंटी सेवन डालते हैं। तो अब हम तीन डालेंगे तो आंसर मस्ट सेवेंटी सेवन, जो कि आया भी है। अब मैं क्या करती हूँ, इसमें दो एंटर कर देती हूँ, तो यानी कि I want that कि मेरे पास लास्ट वैल्यू डिलीट हो जाए। तो अब मैं अगर तीन एंटर करूँगी तो सेवेंटी सेवन से पहले क्या था, नब्बे, ठीक है। अब इतनी चीज़ हमारी चल रही है क्योंकि मैं इसमें डिस्प्ले नहीं कर रही हूँ अभी, ठीक है। डिस्प्ले क्यों नहीं कर रही हूँ उसके लिए आपको यहाँ पर सबसे पहले समझा दूँ कि डिस्प्ले में काम कैसे होगा। अब यहाँ पर बहुत ही गौर से सुनिए कि जैसे आपके पास में कोई एक लिस्ट है, ठीक है। अब मैं क्या करती हूँ, फॉर आई इन रेंज, अब मैं क्या करती हूँ, इसको मुझे डिस्प्ले कराना है शुरू से एंड तक। तो आप क्या लिखेंगे, आप लिखोगे लेंथ ऑफ एल। तो आपके पास में क्या प्रिंट हो जाए, बिल्कुल एल का आई प्रिंट हो जाए। ये एक नॉर्मल सी चीज़ है, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए क्या चीज़ हो रही है, हम क्या आउटपुट ले रहे होंगे, तो हमारे पास ये आउटपुट आ जाएगा। इसमें कोई भी चक्कर वाली बात नहीं है, क्योंकि अगर आपने इलेवेंथ में या ट्वेल्थ के अंदर अगर आपने लूप किया है तो ये सबसे नॉर्मल वाली चीज़ आपको बताई। अब मैं क्या मैं क्या करती हूँ या चाहती हूँ इसके अंदर, मैंने कुछ ऐसे कहा कि ये उल्टा प्रिंट हो जाए। उल्टा प्रिंट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आप यहाँ पर देखिए कि इसकी जो लेंथ है वो कितनी होगी, ऑफ कोर्स इसकी लेंथ एक दो तीन चार, तो आपके पास चार हो आ रहा होगा। तो यानी कि अगर आप यहाँ पर चार भी लिखेंगे ना तो भी आपके पास सेम आउटपुट आएगा, ठीक है, क्योंकि ये क्या करेगा, ये चलेगा अभी कितने कितने तक के लिए, zero one two three, zero से तीन तक ये चलेगा, ठीक है, नॉर्मल सी चीज़ है। अब ये चार कैसे आया, चार ऐसे आया कि जब आपने लेंथ ऑफ stack लिखा, मतलब एल लिखा, ठीक है, ओके। तो अब मैं क्या करती हूँ, इसको उल्टा प्रिंट कराने के लिए, उल्टा यानी कि मुझे ये लास्ट से देखना पड़ेगा 44 से। अब आप देखो 44 का इंडेक्स क्या है, अगर आप नोटिस करोगे तो 0 1 2 3 है इसका इंडेक्स। तो यानी कि अगर लेंथ से मेरा आंसर 4 आ रहा है तो मुझे इसके अंदर क्या करना पड़ेगा, एक माइनस करना पड़ेगा। और अब मुझे चलाना कहाँ तक है, ये 0 तक चलाना है। तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि हमारे रेंज के अंदर एंड वैल्यू से ठीक एक पहले तक चलता है हमारा लूप। तो अगर ये माइनस वन है तो ऑफ कोर्स जनरल सी बात है कि ये हमारा चलने वाला है कहाँ तक, 0 तक, जो कि हमें चलाना है। अब अगर मैं इतना सा करूँगी तो कोई आउटपुट मुझे आएगा नहीं, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि ये 3 से 0 तक खुद ही चल जाए। तो इसमें फॉरवर्ड स्टेप तो होते हैं अपने आप, लेकिन बैकवर्ड के लिए आपको स्टेप देने पड़ते हैं। तब आप इसको कह रहे हो माइनस वन, तो इस केस में ये मेरे पास उल्टा मेरी लिस्ट है जो प्रिंट कराएगा। फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग मैं यहाँ पर आपको और अच्छे तरीके से बता देती हूँ। देखिए क्या चीज़ होती है, आप यहाँ पर क्या करते हो मेरे बच्चे, ध्यान से सुनिए। रेंज में आपने लिखा 5, तो ये 0 1 2 3 4 के लिए चलेगा। तो जब आप लिखेंगे 4 आई इन, तो आपने लिखा रेंज और आपने लिखा 5, तो यानी कि आई में ये वैल्यू आ रही होगी। ये पहला केस है इसका। फिर दूसरे केस की अगर आप बात करोगे तो आप कहोगे रेंज हमारा 5 से 20 तक चले, तो इसका ये मतलब होता है ये 5 से लेकर के 19 तक चलेगी। तो यानी कि जो भी आप वैल्यू यहाँ पर दोगे ना तो ये उसके एक कम तक चल रही होगी। अगर आपने यहाँ पर ऐसा कुछ लिखा रेंज 5 से लेकर के 20 तक चलो और दो दो के स्टेप, तो यानी कि पहले 5 आएगा, 6 नहीं आएगा, 7, 8 नहीं आएगा हमारे पास में 9, 10 नहीं आएगा, 11, एंड चलता जाएगा, बट चलेगा 19 तक। ये ये चीज़ हो गई, ठीक है। अब हमारे केस में हम क्या करते हैं, मतलब इसको खुद ब खुद आगे जाने की आदत है, जैसे कि आपने यहाँ पर देखा, ठीक है, जैसे कि आपने यहाँ पर देखा ये ऑटोमेटिकली प्लस वन कर देगा। लेकिन अगर मेरी चॉइस ऐसा होती है कि मैं उल्टा कुछ प्रिंट कराना चाहती हूँ रिवर्स के अंदर, जैसे कि फॉर एग्जांपल मेरे पास में कुछ ऐसे आता है, एक सेकेंड रुको, मैंने कुछ ऐसे लिखा रेंज, तो मेरे को क्या करना है, 10 से लेकर के 5 तक डिस्प्ले कराना है। तो ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा आप नहीं कर सकते कि 10 से शुरू 5 पर ख़त्म, नहीं हो सकता। तो ऐसे केस में आपको क्या करना पड़ेगा, नेगेटिव स्टेप देने पड़ेंगे, ठीक है। तो अब ये हमारा 10 चलेगा, फिर 9 आएगा, फिर 8 आएगा, फिर 7 आएगा, फिर 6 आएगा। अब यहाँ पर 5 से पहले रुक जाएगा, यानी कि यहाँ तक। वैसे ही अगर मुझे ये 0 तक चलाना होता तो मैं क्या करती, 0 ना दे करके माइनस वन देती। क्यों? क्योंकि फिर 5 4 3 2 1 0, तो माइनस वन दिया है तो यानी कि ये 0 पर रुकेगा।
ठीक है, वही वजह है यहाँ पर माइनस वन देने की, ठीक है, ताकि हम ज़ीरो पर स्टॉप हो जाएँ। तो चले हम इस फोर्टी फोर से, रुक जाएँ हम इस ग्यारह पर। तो अगर आपको ये चीज़ समझ में आ गई तो बस हम यही चीज़ वहाँ भी दोहराने वाले हैं। इसको मैंने कॉपी पेस्ट कर लिया, ठीक है, अब सॉरी कॉपी कर लिया, अब इसको पेस्ट कर देते हैं यहाँ, ठीक है। अब ये जो एल है इसकी जगह वी हैव stack, ठीक है, इसमें एल नहीं है अभी, एल की जगह क्या है, stack है, और यहाँ पर क्या है, stack नाम दिया है हमने लिस्ट का। अब अगर हम इसको दोबारा रन करेंगे तो मैंने कहा एक, तो मैंने ग्यारह एंटर किया, एक मैंने बारह एंटर किया, एक मैंने तेरह, एक मैंने चौदह, एक मैंने पंद्रह, अब मैं चार एंटर करती हूँ तो आपको क्या होगा, उल्टा stack प्रिंट होकर के मिल जाएगा। तो पंद्रह, चौदह, तेरह, बारह, ग्यारह, तो दैट इज़ योर stack. तो stack काम कर रहा है ना लीफो के ऊपर, लास्ट में जो इन हुआ फर्स्ट में वो आपका आउट हो रहा है। इस चीज़ की तरफ ध्यान दीजिए बेटा। जब इवनिंग में लेते हैं तो बच्चे बोलते हैं हाँ बाद लेट लो। अभी लास्ट मंथ में पूरा सेवन ओ क्लॉक लिया आपका क्लास, लास्ट मंथ फुल मैंने सेवन ओ क्लॉक ली क्लास, इसीलिए मैंने इस वीक सारी क्लासेस आपकी टेन ओ क्लॉक रखी हैं। हम्म, कल भी क्लास है टेन ओ क्लॉक, परसों भी है, परसों पाँच को नहीं है, ठीक है, छः तारीख को है चार बजे और साढ़े पाँच बजे। हम्म, जब तुम्हें जवाब मिल जाए तो मेरे को भी बता देना। अब इसके अंदर क्या चीज़ कर सकते हो, जैसे आपने कहा दो, दो का मतलब है पॉप, तो यानी कि पंद्रह पॉप हो गया, चार करोगे तो पंद्रह तो पॉप हो रखा है ना यहाँ से। तो जैसे अगर मैं फिर से करूँगी कि पीक करा दो तीन, तो चौदह आपके पास में आएगा। वो ये मैंने दो बार एंटर कर दिया, ठीक है, तो फोर्टीन आपके पास में आ रहा, ठीक है। हम्म, तो ये हमारा यहाँ पर हुआ stack, ठीक है। तो stack को मैंने आपको करा दिया है। अब आप क्या करोगे stack के बाद में आ, इसके ऊपर प्रैक्टिस करोगे प्रोग्राम्स को। तो कल से जो हमारी क्लास स्टार्ट होगी ना, तो उसके अंदर मैं आपको प्रोग्राम्स बताने वाली हूँ, प्रैक्टिस कराने वाली हूँ चीज़ें कि आपको पेपर में, एग्जाम में किस तरीके के या किससे रिलेटेड प्रश्न क्वेश्चन है जो आपको बेसिकली आते हैं। आप सोच सकते हो जा करके अगर आपको नींद आ रही है, ठीक है, मैंने फोर्स नहीं किया आपको।
राइट। तो कल से जो हमारी चीज़ें स्टार्ट होगी उसके अंदर आपको बेसिकली बताएंगे कि किस तरीके के क्वेश्चंस, प्रश्न हैं जो आपके आते हैं क्लास उसके अंदर, एग्जाम के अंदर, राइट। तो ये हमारा पूरा का पूरा data structure है जो कि हमारा हुआ, ठीक है। इससे रिलेटेड तो आपको एक ही प्रोग्राम आता है stack से रिलेटेड, ठीक है, और वो आता है हमेशा तीन नंबर का। लिस्ट से रिलेटेड आपको प्रोग्राम आता है, आपको टेक्स्ट फाइल से रिलेटेड प्रोग्राम आता है, आपको बाइनरी फाइल से रिलेटेड प्रोग्राम आता है, आपको सीएसवी फाइल से रिलेटेड प्रोग्राम आता है, ठीक है। तो ये सारे प्रोग्राम्स आपको पेपर में देखने को मिलेंगे, ठीक है, बिल्कुल। तो तीन नंबर का इससे आपको stack से अवश्य प्रोग्राम है जो आएगा, ठीक है। तो इतना मत सोचो कि अरे जो है पेपर में इससे रिलेटेड नहीं आएंगी चीज़ें, या बिल्कुल ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। अभी आपको शायद इसकी वैल्यू पता नहीं चल रही होगी, लेकिन जब एग्ज़ाम के आसपास आओगे तो सब पता चलेगा कि अच्छा है, अब तो पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है। तो यानी कि लास्ट में पढ़ने से अच्छा है कि आप बिल्कुल शुरू शुरू में जो है अपनी चीज़ें कर, करते हुए चलो, ताकि प्रेशर ना बने, है ना। फिर आप भी उन बच्चों के अंदर शामिल हो, कौन से जो अभी बोल रहे थे कि मैम हंड्रेड आए हैं, हंड्रेड आए हैं, नाइन्टी नाइन है, ठीक है। हाँ बिल्कुल P Y Qs of course useful है, ठीक है। इसकी तो तीन क्लास होंगी हमारी, ठीक है। आज डे वन है, कल डे टू है और सैटरडे को साढ़े पाँच बजे डे थ्री है। इसकी तीन क्लासेस हैं, ठीक है। अगर तीन क्लासेस में लगता है कि बच्चे बहुत अच्छे से देख रहे हैं तो फिर चौथी क्लास इसकी लगा देंगे और उसमें मैं प्रोग्राम्स ही कराने वाली हूँ कि एग्ज़ाम में कैसे प्रोग्राम्स आते हैं। और बाकी जो दो और तीन क्लास है उसमें भी मैं एग्ज़ाम बेस्ड क्वेश्चन ही कराने वाली हूँ, ठीक है। इनको लंबा कर देंगे अगर अब लगा कि यस आप लोग अच्छे से देख रहे हो चीज़ें, है ना, तो कम्युनिटी टैब से जाकर के अपने सारे नोट्स डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। और दूसरी चीज़, आप बिल्कुल प्लस आइकॉनिक ज्वाइन कर सकते हो। प्लस और आइकॉनिक की बात करेंगे यहाँ पर, तो जैसे आप अभी अभी हमारी क्लास देख रहे हो वैसे ही प्लस के ऊपर भी आपको क्लासेस देखेंगी जिसमें और ज़्यादा चीज़ें ऐड हो जाएंगी। Live class, weekly test, structured तरीके से कोर्सेज, दो साल पहले अगर कोई चीज़ पढ़ाई है तो वो आज भी देख सकते हो। मल्टीपल टीचर्स आपको एक सब्जेक्ट के लिए मिल रहे हैं, उनके खुद के हैंड रिटन नोट्स आपको मिल रहे हैं, उनके खुद के रेकमेंड किए हुए प्रश्न क्वेश्चंस आपको मिल रहे हैं, ठीक है। तो बिल्कुल इस बार जो CBSE के टॉपर्स हैं जो बिल्कुल अनअकैडमी ने जनरेट किए हैं, है ना, अनअकैडमी ने जो है बिल्कुल, अगर कहूँगी अभी मैं आपको फ़ोटो भी दिखाती हूँ बेसिकली, ठीक है। तो आप भी ऐसे ही नेक्स्ट ईयर है जो आपकी भी फ़ोटोज़ हैं पम्पलेट्स के अंदर है जो छपेंगी और दिखेंगी, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि आप डेफिनेटली है जो प्लस को ज्वाइन कर सकते हो। और प्लस की बात करूँगी तो यहाँ पर देखिए ये प्राइस आपके सामने है जो लिखा हुआ है और ये मंथ है जो आपके सामने लिखे हैं। अब इसके अंदर आप मेरा कोड यूज़ कर लेना, क्योंकि मेरे कोड के थ्रू तो डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है, चलिए फिर अब आपसे लेते हैं अलविदा, जिस कहेंगे बिल्कुल बाय बाय। एक सेकंड रुक जाइए, चैट सेक्शन आपका बंद हो गया है, इसको मुझे देखने दीजिए। हम्म। एसक्यूएल हम स्टार्ट करेंगे एक जो है स्पेशल क्लास, एक सेकेंड। हम्म, देखिए स्पेशल क्लास लेंगे चार बजे, ठीक है, सैटरडे को, सैटरडे है इसीलिए चार बजे टाइम रखा है। तो ये ट्वेल्थ आईपी की क्लास होगी और इसके अंदर मैं आपको कराऊंगी एसक्यूएल के ऊपर पोल, और एसक्यूएल पर भी सिंगल रो फंक्शन करा करा रही हूँ, ठीक है। फिर आपकी सैटरडे को ही नाइन फोर्टी फाइव पर क्लास होगी, ठीक है, जिसमें मैं आपको करा रही हूँ stack से रिलेटेड एमसीक्यूज वे में क्वेश्चंस आंसर्स, ठीक है, जिसमें आप पोल करके मुझे बता पाओगे। ये भी पोल क्लास होगी और ये भी पोल ही क्लास होगी, दोनों की दोनों। ये ये आपकी होगी चार बजे, नहीं चार बजे नहीं, आई थिंक ये सेवन ओ क्लॉक है, चार बजे आपका यूट्यूब है, स्पेशल क्लास आपकी सेवन ओ क्लॉक है, ठीक है। फिर भी मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर एक बार दोबारा से इसका स्क्रीनशॉट वो सारी चीज़ें भेज दूँगी। ये तो श्योर है कि nine forty five P M पर इसमें stack के क्वेश्चन होंगे और इसमें सिंगल रो के होंगे, ठीक है। तो चलिए फिर बाय बाय बच्चा, गॉड ब्लेस यू, ठीक है।